हेलो एवरीवन, welcome है आपका मेरी किचन में। आज मैं आपको बहुत ही टेस्टी और कुरकुरी पकौड़ी बनाना बताऊंगी। जैसे कि आजकल बरसात का मौसम है और बारिश होते ही आपका मन घर में पकौड़ी बनवाने का करता है, तो आज मैं आपको इतनी स्वादिष्ट और कुरकुरी पकौड़ी बनाने का एक ऐसा सिंपल सा तरीका बताऊंगी जिससे आपकी पकौड़ी एकदम कुरकुरी बनेगी और बहुत ही टेस्टी बनेगी। इसे कोई भी बना सकता है, बहुत ही आसान सा तरीका है इसका बनाने का। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इसको बनाने के लिए फ्रेंड्स मैंने एक आलू बड़े साइज़ के आलू को बारीक काट लिया है और दो मैंने प्याज के बारीक बारीक टुकड़े कर लिए हैं। इसमें मैंने दो हरी मिर्च भी बारीक करके हमें काट लेनी है। मिर्च आप चाहे तो इसमें लाल भी डाल सकते हैं। तो आज जो हम पकौड़ी बनाएंगे बेहद टेस्टी पकौड़ी बनके तैयार होगी। बस आपको करना क्या है, एक बड़ा सा बोल ले लेना है और उसमें आपको ये जो प्याज और आलू हैं ये डाल देने हैं और इसमें हम डाल देंगे बेसन। तो बेसन आप कोई भी कंपनी का ले सकते हैं, ये मैंने राजधानी का बेसन लिया है। तो बेसन की मात्रा आप अपने आप ही डाल सकते हैं। जैसे मैंने इसमें एक कटोरी के करीब बेसन डाल दिया है। तो एक बड़ी कटोरी के करीब मैंने इसमें बेसन डाला है। थोड़ा सा मैंने इसमें नमक डाला है टेस्ट के अकॉर्डिंग और आधी चम्मच के करीब हल्दी पाउडर डाल दिया है फ्रेंड्स, और आधी चम्मच मैंने इसमें धनिया का पाउडर डाला है। और देखिएगा ये जो हमारी पकौड़ी बेहद टेस्टी बनने वाली है, बहुत ही स्वादिष्ट बनेंगी। थोड़ा सा मैंने इसमें लहसुन और अदरक का पेस्ट डाल दिया है। ये मैंने इसमें दो चम्मच अरारोट का पाउडर डाला है फ्रेंड्स। अगर आप अरारोट का पाउडर डाल करके पकौड़ियाँ बनाते हैं तो पकौड़ी बहुत ही ज़्यादा कुरकुरी बनती है। तो पकौड़ी बनाने का ये बिल्कुल सीक्रेट तरीका है। तो अगर आपके पास अरारोट का पाउडर नहीं है तो आप इसके बिना भी पकौड़ियाँ बना सकते हैं, लेकिन अगर अरारोट का पाउडर आप डाल देते हैं इसमें तो बहुत ही टेस्टी और कुरकुरी पकौड़ी बनती है। थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके हमें इसको मिक्स करना है। एकदम आपको ज़्यादा पानी नहीं डालना है, बस थोड़ा थोड़ा सा पानी इसमें डालते रहिए और इसको हाथों से अच्छे से मिक्स कर दीजिएगा। तो बस इसको हमें ज़्यादा पानी नहीं डालना है, जैसा आप देख रहे हैं बस इतना ही हमको इसको गाढ़ा करना है। इसको ज़्यादा पतला न करें, नहीं तो आपकी पकौड़ियाँ बिल्कुल भी कुरकुरी नहीं बनेगी। तो देखिएगा आपको जैसा मैं आपको ये दिखा रही हूँ बिल्कुल ऐसा टेक्सचर आपको रखना है। अगर आप मेरी वीडियो पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि मैं इसी तरह की वीडियो अपने चैनल पर लाती रहती हूँ। बहुत ही सिंपल सी रेसिपी बताती हूँ और बहुत ही सिंपल आपको घरेलू उपाय बताती हूँ जिससे आपको सौ परसेंट फ़ायदे होते हैं। तो फ्रेंड्स इन पकौड़ियों को बनाने के लिए मैंने गैस को ऑन कर लिया है। गैस पर मैंने एक कढ़ाई रख दी है और कढ़ाई में मैंने सरसों का तेल डाला है।
आप चाहे तो इनको रिफाइंड ऑयल में भी बना सकते हैं, लेकिन सरसों के तेल में अगर आप बनाएंगे तो बहुत ही ज़्यादा हेल्दी पकौड़ी बनती है, क्योंकि सरसों के तेल में अगर हम खाना बनाते हैं तो वो खाना हमें नुकसान नहीं करता है। तो जैसे ही तेल गर्म हो जाता है तो हम इसमें छोटे-छोटे इस तरह से ये आलू के पीस जो हमने बेसन में लपेट रखी हैं इस तरह से डालते रहना है। तो आलू और प्याज के इस तरह से आप छोटे-छोटे पीस इस तरह से डालते रहिएगा और आप जहाँ भी आपको स्पेस दिखाई दे वहीं पर आप इसको डाल दीजिएगा। गैस का फ्लेम हमें मीडियम रखना है। मीडियम फ्लेम पर अगर हम पकौड़ियाँ बनाते हैं तो हमारी पकौड़ी बहुत ही ज़्यादा कुरकुरी बनती है। तो इस बात का आप ध्यान रखें कि आपको हाई फ्लेम पर पकौड़ियाँ नहीं बनानी है। अगर आप हाई फ्लेम पर पकौड़ियाँ तलते हैं तो पकौड़ियाँ अंदर से नरम रह जाती हैं और वो खाने में इतनी टेस्टी नहीं लगती है। तो इनको थोड़ी देर बाद ही आपको करना क्या है, इन्हें अच्छे से पलट देना है जिससे दोनों साइड से अच्छे से सिक जाएं। तो फ्रेंड्स, बरसात के मौसम में जैसे ही बारिश शुरू हो जाती है तो आप इस तरीके से झटपट घर में पकौड़ियाँ बना सकते हैं। बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है, 5 मिनट में ही ये झटपट ये कुरकुरी पकौड़ी बनके तैयार हो जाती है। तो देखिए फ्रेंड्स, जैसे ही इनका कलर थोड़ा सा चेंज हो जाता है मैंने इनको निकाल लिया है और इसी तरीके से मैंने ये दूसरा बैच भी पकौड़ियों का इसमें डाल दिया है। तो इन्हें भी हम अच्छे से सेक लेंगे और एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो ये गर्मा गर्म पकौड़ी बनके तैयार है। आप इनको चाय के साथ ले सकते हैं, सॉस के साथ खा सकते हैं, बेहद स्वादिष्ट लगेंगी फ्रेंड्स। बस 5 मिनट में बनने वाली ये बहुत ही स्वादिष्ट और कुरकुरी पकौड़ी एक बार आप भी ज़रूर बना करके देखिएगा और बारिश के मौसम में इन कुरकुरी पकौड़ी का आनंद ज़रूर लीजिएगा। तो आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। अब मिलते हैं अगली नई वीडियो में अगली नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, सबको मेरी नमस्ते।